तो Congress के वरिष्ठ नेता manish tiwari ने टीकों के इस्तेमाल की मंजूरी की प्रक्रिया पर सवाल खड़े किए। उन्होंने शनिवार को दावा किया कि टीकों के आपात उपयोग की स्वीकृति के लिए कोई नीतिगत ढांचा नहीं है। manish tiwari पर पलटवार करते हुए केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा है कि आंखें खोलें और अफवाह न फैलाएं।
देश में Corona Virus के खिलाफ टीकाकरण अभियान का शुभारंभ हो गया। वहीं अब कोरोना वैक्सीन को लेकर राजनीति भी शुरू हो गई है। कोरोना टीकाकरण अभियान आरंभ होने की पृष्ठभूमि में Congress के वरिष्ठ नेता manish tiwari ने टीकों के इस्तेमाल की मंजूरी की प्रक्रिया पर सवाल खड़े कर दिए हैं। उन्होंने शनिवार को दावा किया कि टीकों के आपात उपयोग की स्वीकृति देने के लिए कोई नीतिगत ढांचा नहीं है। इस संबंध में उन्होंने ट्वीट किया कि टीकाकरण आरंभ हो गया और यह अजीबोगरीब है कि भारत के पास आपात उपयोग को अधिकृत करने का कोई नीतिगत ढांचा नहीं है, फिर भी दो टीकों के आपात स्थिति में नियंत्रित उपयोग की अनुमति दी गई। पूर्व केंद्रीय मंत्री ने कहा कि कोवैक्सीन की अलग ही कहानी है, इसे उचित प्रक्रिया के बिना अनुमति दी गई। जब Congress ने सवाल खड़े किए तो सरकार ने इस पर जवाब दिया। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन ने कहा कि किसी भी तरह के दुष्प्रचार, अफवाहों का या गलतफहमियां फैलाई जा रही है, उसका किसी भी कीमत पर शिकार न हो।
किसी भी तरह के दुष्प्रचार, अफवाहों का या गलत फहमियाँ जो पैदा की जाने की कोशिश हो रही है, उसका किसी भी कीमत पर शिकार ना हो। दोनों वैक्सीन्स आपके प्राणों की रक्षा के लिए हैं, देश के रक्षा के लिए हैं और हर तरीके से ये वैक्सीन्स सेफ़ हैं, इफ़ेक्टिव हैं और इनका पर्याप्त इम्यूनोजेनिक रिस्पॉन्स है। इसलिए इन वैक्सीन्स के बारे में और इस सारी प्रक्रिया के बारे में कोई किसी भी प्रकार का शक, शुबा, संदेह न रखें।
सर, कहीं ना कहीं राजनीति भी हो रही है। manish tiwari का यह कहना है कि अगर वैक्सीन सुरक्षित।
नहीं, मुझे किसी राजनीति के साथ संबंधित उसका जवाब देने की ज़रूरत नहीं है। अब जिन लोगों का काम राजनीति करना है वो राजनीति करते रहेंगे।
हर्षवर्धन ने कोविड-19 वैक्सीन को संक्रमण रोग के खिलाफ लड़ाई में संजीवनी करार दिया। साथ ही उन्होंने लोगों से सुनी सुनाई बातों पर ध्यान नहीं देने और विशेषज्ञों और वैज्ञानिकों पर भरोसा करने को कहा है। दिल्ली एम्स में डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा कि यह एक ऐतिहासिक दिन है। कोविड-19 के खिलाफ लड़ाई में हर वक्त प्रधानमंत्री Narendra modi का मार्गदर्शन मिलता रहा। यह दुनिया में Corona Virus टीकाकरण का सबसे बड़ा अभियान है। उन्होंने कहा कि बीते एक वर्ष के दौरान हम इस संक्रमण रोग के खिलाफ मजबूती से लड़ाई लड़े। सुनियोजित एवं बेहतर रणनीति के चलते प्रदर्शन काफी अच्छा रहा। वायरस संक्रमण से होने वाली मृत्यु की दर हमारे देश में संभवतः दुनिया में सबसे कम है। Tarun Kalra, Total News, Delhi.